सर पार्टिकल्स पे वीडियो बना दो, गा पार्टिकल वा पार्टिकल। ओके, वीडियो बन जाएगी, थोड़ा वेट करो। सो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि nat test जो अगस्त में होने वाला था उसका ईमेल आ चुका है, ऑफिशियली ईमेल आ चुका है और आप nat test को अप्लाई कर सकते हो। अगस्त को जो होने वाला था nat test उसको अभी अप्लाई कर सकते हो। अभी मैं आपको बता देता हूं किस साइट पे जाना है, कैसे जाना है। nat test की रजिस्ट्रेशन डेट चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मैं आपको वैसे भी बता ही देता हूं, बट यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूं। nat test आपको लिख के सर्च करना है गूगल पे, और जो भी आपकी फर्स्ट साइट आएगी यहाँ पे जो नीचे ये about the NAT test, the Japanese language NAT test, ये वाली साइट आपको खोल लेनी है और वहां पे कुछ नहीं करना, आपको सीधा होम पे क्लिक करना है, होम पे क्लिक करना है। सो होम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि किस किस डेट को पेपर है, एग्जाम किस डेट को होता है। यहाँ पे ये रजिस्ट्रेशन डेट लास्ट कौन सी है ये नहीं बताया गया। उसके लिए आपको करना क्या होगा कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे इंडिया का भी दिया हुआ है, यहाँ पे राइट साइड पे ये इंडिया का दिया हुआ है, ये इतना बड़ा बड़ा लिख के। यहाँ पे आपने देखना है कि आपके नजदीक कौन सा सेंटर पड़ता है। एक न्यू दिल्ली है, एक पुणे है, एक चेन्नई है। सो, इन तीनों में से कौन सा सेंटर आपके नजदीक पड़ता है। जैसे मेरे नजदीक पड़ता है न्यू दिल्ली का, तो मैं न्यू दिल्ली को क्लिक करूंगा। उसके बाद जो न्यू दिल्ली का nat test की अपनी वेबसाइट है उस पर मैं फॉलो हो जाऊंगा। और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे डेट्स लिखी हुई है, टेस्ट डेट लिखी हुई है, प्लस एप्लीकेशन डेडलाइन भी लिखा हुआ है। जैसा कि 8 अगस्त को होने वाला है, ये रहा आपका 8 अगस्त, 8 अगस्त को जो टेस्ट होने वाला है वो उसकी डेडलाइन क्या है उसके सामने लिखी है नाइन्थ ऑफ जुलाई। जुलाई 9 तक आपके पास टाइम है, आप रजिस्टर कर दो। इसी साइट पे जाओ, जैसे मैं बता रहा हूं आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे 7 जुलाई से पहले पहले आपको रजिस्टर करना है। और जिन्होंने रजिस्टर पहले का कर रखा है, जिन्होंने पोस्टपोन कर दिया अपना एग्जाम की हाँ मैं अगले बार एग्जाम देना चाहता हूं, जब उनका एग्जाम कैंसिल हुआ था जून वाला, तो वो तो उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको रजिस्टर नहीं करना पड़ेगा, उनको ईमेल आ गई। जैसे मुझे भी ईमेल आ गई है कि वो बोल रहे हैं कि अगस्त में टेस्ट होगा, बट उस टाइम तक वो जो एडमिट कार्ड होता है वो वो एक हफ्ता पहले ही भेजेंगे, एक हफ्ता या 10 दिन, 7 से 10 दिन पहले ही, एग्जाम के 10 दिन पहले ही आपको एडमिट कार्ड भेजेंगे वो। तो उससे क्या होगा कि तब तक पता नहीं होगा कि कोरोना का क्या सिचुएशन रहेगी, कंट्रोल होगा या नहीं होगा, ये डिपेंड करता है तब पे, कुछ भी हो सकता है, हो सकता है वो बाद में क्लिक कैंसिल कर दें। अभी तो उन्होंने ईमेल में बोल दिया कि नहीं करेंगे। चलो यहाँ पे अप्लाई कहाँ से करना है, यहाँ देखो, यहाँ पे how to apply का सेक्शन है, रजिस्ट्रेशन में how to apply का सेक्शन है, और यहाँ पे वेबसाइट दी हुई है unicosmos dot in dot NAT test की। तो यहाँ पे आप क्लिक कर दो और आपको जो रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म होता है वो मिल जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हो अपनी स्क्रीन पे लोड हो रहा है थोड़ा सा। ओके, सो आ चुका है यूनिकॉस्मोस स्कूल की वेबसाइट। ये स्कूल है जो कंडक्ट करवाता है nat test दिल्ली में।
इसी तरह से आप चेन्नई में या पुणे में भी देख सकते हो। यहाँ पे नीचे जाओगे तो यहाँ पे आता है ये अप्लाई नाउ वाला बटन, अप्लाई नाउ, ठीक। अप्लाई नाउ पे करोगे तो एक और विंडो खुल जाएगी, उस पे जाके आपको क्या करना है, सारी की सारी डिटेल्स फिल करनी है। जैसे ये देखो, हाँ, यहाँ पे फोटोग्राफ के बारे में बताया गया है कि छह मंथ पुरानी होनी चाहिए, सिक्स मंथ ओल्ड होनी चाहिए, और यहाँ पे फोटो अपलोड करनी है सबसे पहले। फिर दूसरा कोई अपना आईडी कार्ड अपलोड करना है, फिर नाम लिखना है अपना, ठीक। फिर आपका एकेडमिक जो भी होगा, ये क्या लिखा है, where are you learning Japanese language, यहाँ पे सेल्फ स्टडी भी डाल सकते हो अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो। अगर आप किसी से पढ़ रहे हो तो उसका नाम लिख सकते हो कि यहाँ से पढ़ रहा हूँ। तो ईमेल आईडी डाल दो, फिर फोन नंबर, फिर एड्रेस, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर एग्जामिनेशन लेवल कौन सा चूज करना चाहते हो। यहाँ से यहाँ पे ध्यान रखना है कि five Q is equal to N five, five Q is equal to N five, four Q is equal to N four, three Q is equal to N three, two Q is equal to N two and one Q is equal to N one. So यहाँ से आपको इतना ध्यान में रखना है, दो हज़ार जो है फीस है, और यहाँ से प्रोसीड कर देना है आपने जब ये फिल, जो फिल कर दिया फॉर्म। उसके बाद आपका एक नया पेज खुल जाएगा आपके ट्रांजैक्शन के लिए। जब ट्रांजैक्शन डन हो जाएगी आपको एक ईमेल आएगा, उसके बाद आपका ये जो प्रिंट भी करवा सकते हो, नीचे प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा इस फॉर्म का। इस तरह से आप जो है nat test का फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर डिटेल में देखना है तो एक और वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे जब मैंने भरा था वो भी मैंने बताया था, अभी मैं भरूंगा नहीं क्योंकि मैंने पहले ही भर रखा है। सो, इस तरह से आप अपना भी सेंटर ढूंढ सकते हो। जैसे आप चेन्नई से हो, चेन्नई से ये रहो, चेन्नई पे मैं दूसरी विंडो पे खोल देता हूँ, पुणे को भी मैं यहाँ पे खोल देता हूँ। सो चेन्नई और पुणे में भी देख लेते हैं कैसे। ये रहा चेन्नई का, सबसे पहले तो चेन्नई का यहाँ पे लिखा हुआ है चेन्नई टेस्ट सेंटर, यहाँ पे नीचे registration, how to apply, email us, email us बोला है तो ईमेल करना है उनको, उनकी ईमेल यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं पे मिल जाएगी। ओके, कहाँ है उनकी ईमेल, ये रहा ईमेल एड्रेस, ये रहा ईमेल एड्रेस। दो ईमेल्स दे रखी हैं, इन पे किसी पे भी आप उनको ईमेल कर दो कि मैं टेस्ट देना चाहता हूँ, तो वो आपको रिप्लाई कर देंगे, तभी आपका रजिस्टर हो जाएगा। ओके, सो पुणे में देखते हैं कैसे होता है पुणे। ये रहा Pune centre, Pune test centre यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे ऊपर। और इसमें देखते हैं how to apply पे क्या लिखा हुआ है, kindly refer website application form for the details of the NAT test Pune centre and the NAT test application form. Website पे ही आपको मिलेगा। हाँ, वेबसाइट कहाँ पे है, ये देखो ऊपर दी हुई है वेबसाइट, ठीक। ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। ये वेबसाइट पे जाएंगे, वेबसाइट पे जाके आपको जो है यहाँ के डिटेल्स हम देख लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं कि ये क्या होता है। मैंने भी कभी पुणे पुणे वाला भरा था मैंने एक बार, तो उसमें इजी होता है, कुछ ज़्यादा वो नहीं होता, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, बहुत ही इजी होता है। और यहाँ पे देखो nat test एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है एक option, NAT test application form, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो एक फॉर्म निकल जाएगा। ओके, ये इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि डेट ऑफ बर्थ क्या होना चाहिए, पैन कार्ड, आधार कार्ड, ये सारा कुछ दिया हुआ है। Okay, so August NAT 2020 exam is cancelled.
पुणे में जो एग्जाम होने वाला है वो कैंसिल हो चुका है नेट का। सॉरी मैंने पहले रीड नहीं किया ये। पुणे में जो एग्जाम होने वाला है वो कैंसिल हो चुका है, इनकी वेबसाइट पे दिखा रहा है। चेन्नई में भी ऐसा ही कुछ दिखा रहा होगा अगर कैंसिल हुआ होगा। नहीं, चेन्नई में आप दे पाओगे, चेन्नई में दे सकते हो। पुणे में कैंसिल हो चुका है और दिल्ली में तो हो रहा है, अभी तो हो रहा है, मुझे ईमेल आया था। सो आई होप कि आपको पता चल गया होगा कि nat test को कैसे अप्लाई करना है। और इसी तरह की आप वीडियोस देखना चाहते हो, लिसनिंग के ऊपर भी मेरी दो वीडियोस बन चुकी हैं, बाकी और भी काफ़ी डिटेल्स में मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं, आप चेक करना। आप जो भी मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछते हो कि इस वीडियो को चाहिए, ये वीडियो चाहिए, तो वो मैंने पहले ही बना के रखी होती है। तो आप एक बार ज़रा चैनल को चेक कर देना, या फिर वीडियो को टाइटल डाल के मेरे चैनल का नाम आगे लिख के सर्च कर करो तो आपका जो वो वीडियो निकल आएगी, जो अगर मेरे चैनल पर होगी तो वो वीडियो आपको दिखा देगा यूट्यूब। सो, इसी के साथ ही हमारा वीडियो यहाँ पे समाप्त होता है। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।